Please subscribe my channel, it's really motivate me to make more video for you. Welcome friends, आज की video में हम सीखेंगे exhaust पाइप का fluid flow analysis किस तरीके से किया जाता है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम राइट क्लिक करेंगे ज्योमेट्री पर और जो भी आपने exhaust का डिज़ाइन बना रखा है उसको आप इंपोर्ट कर लीजिएगा ज्योमेट्री को। याद रखिएगा वो स्टेप फाइल होनी चाहिए। ज्योमेट्री को इंपोर्ट करने के बाद आप राइट क्लिक कीजिएगा, इसको ओपन कीजिएगा एडिटर ज्योमेट्री डिज़ाइनर मॉड्यूल में। आपके सामने कुछ इस तरीके का यूज़र इंटरफेस आएगा, आपको जनरेट पर क्लिक करना है। जैसे कि आप देख सकते हो ज्योमेट्री यहाँ पर इंपोर्ट हो गई है। आप जिस तरीके के exhaust पे एनालिसिस करना चाहते हो वो आपकी स्क्रीन पर यहाँ पर इस तरीके से कुछ आ जाएगा। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं कि इसके बाद जो अनवांटेड कंपोनेंट है वो उनको हम हटा देते हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होगे ये क्लैंप के कंपोनेंट है, यानी जो ऑब्जेक्ट को क्लैम्प करने के लिए यूज किए जाते हैं, इसकी हमें जरूरत नहीं है। तो हम राइट क्लिक करके इसको सुप्रेस कर देंगे, लाइक this, like this. ये हमारा सुप्रेस हो गया। तो ये हमारा जो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो ये हमारा exhaust पाइप है। इसके अंदर हमें fluid domain बनाना है। fluid domain बनाने के लिए आपको क्या करना होगा, fluid domain बनाने के लिए आपको वो सारे के सारे सरफेस सिलेक्ट करने होंगे जहां से फ्लूइड टच होकर जाएगा। जैसे कि वो यहाँ अंदर वाले वॉल पर क्लिक कर कर जाएगा, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ और यहाँ। आप इतने फेसेस तो आप सिलेक्ट कर पा रहे हो, like this, this and this, but इसके अलावा जो आगे के फेसेस हैं आप उसको सिलेक्ट नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि अगर आप उस पर क्लिक करोगे तो वो बाहर वाला फेस सिलेक्ट हो जाएगा, ना कि अंदर वाली वॉल। यानी कि जो exhaust पाइप है उसकी दो वॉल होंगी, एक इनर वॉल और एक आउटर वॉल। तो जब आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो ये ऊपर वाली वॉल सिलेक्ट हो जाएगी, ना कि अंदर वाली। क्लियर? बट हमें जो सिलेक्ट करनी है वो अंदर वाली वॉल सिलेक्ट करनी है। तो अंदर वाली वॉल को सिलेक्ट करने के लिए हमें क्या करना होगा, जो बाहर वाले जितने भी फेसेस हैं यानी बाहर वाली जो वॉल हैं उन सबको हमें हाइड करना होगा। तो उसका क्या तरीका है हाइड करने के लिए, आपको जितनी भी बाहर वाली वॉल है उन सबको पहले सिलेक्ट करना होगा। तो सिलेक्ट करने का क्या तरीका है, जो माउस का लेफ्ट क्लिक है उसको दबा के रखेंगे और जहाँ जहाँ पर वॉल है वहाँ सब पर उसको एक बार क्रॉल कर देंगे, लाइक this. तो वो सारी की सारी बाहर वाली वॉल को सिलेक्ट कर लेगा। जैसे कि आप देख पा रहे हैं मैंने सारी की सारी बाहर वाली वॉल्स को सिलेक्ट कर लिया है। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे ये जो बाहर वाली वॉल है सिर्फ यही सिलेक्टेड है, अदरवाइज अंदर वाली वॉल सिलेक्ट नहीं है। इसके अलावा ये जो इसकी थिकनेस है वॉल की ये भी सिलेक्ट नहीं है, याद रखिएगा ये वॉल की थिकनेस भी सिलेक्ट नहीं है, सिर्फ बाहर वाली वॉल सिलेक्ट है। अब अगर मैं इसको थोड़ा सा रोटेट करके आपको दिखाऊं, इस तरीके की आपको दिखने को मिल जाएगी, लाइक this, जैसे कि यहाँ आप देख पा रहे होंगे। अभी जो यहाँ पर है ये आपको आउटर वॉल दिख रही है। अब आपको राइट क्लिक करना है, सारी की सारी वॉल सिलेक्ट है, हाइड फेस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप हाइड फेस पर क्लिक करोगे तो सारी की सारी वॉल जो बाहर वाले फेसेस थे वो हाइड हो जाएंगे। अब जो आप देख पा रहे हो वो सिर्फ वॉल की थिकनेस देख पा रहे होंगे, ये वॉल की थिकनेस देख पा रहे होंगे, ये वाली।
इसके अलावा आप इनर वॉल देख पा रहे हो, अभी भी आपको कंपोनेंट कुछ इसी तरीके का बना हुआ दिखेगा, बट ये सारी की सारी वॉल जो शो हो रही है ये इनर वॉल शो हो रही है, आउटर वॉल आपकी हाइड हो चुकी है यानी गायब हो चुकी है। अब आप जब भी आउटर वॉल पर यहाँ पर क्लिक करोगे तो वो इनर वॉल ही सिलेक्ट होगी लाइक this. जैसे कि मैं यहाँ पर करके दिखाता हूँ, अगर मैं आउटर वॉल पे क्लिक कर रहा हूँ तो वो अंदर वाली सिलेक्ट हो रही है। इसी तरीके से जब मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा तो अंदर वाली वॉल सिलेक्ट होगी, ना कि बाहर वाली। क्लियर? तो ये होता है तरीका इनर वॉल को सिलेक्ट करने का। आप आउटर वॉल्स को हाइड कर दीजिएगा और उसके बाद सारी की सारी वॉल को सिलेक्ट कर लीजिएगा। अब मैं सारी की सारी वॉल को सिलेक्ट कर लूंगा। इसके लिए मुझे बॉक्स सिलेक्शन लेना होगा। बॉक्स सिलेक्शन लेकर ड्रैग करके सबको सिलेक्ट कर लेंगे। ये पूरी की पूरी वॉल सिलेक्ट हो गई। अगेन मैं सिंगल सिलेक्शन लूंगा, वो इसलिए क्योंकि सारी की सारी वॉल तो सिलेक्ट हो गई हैं, बट साथ में हमारी ये जो वॉल की थिकनेस है ये भी सिलेक्ट हो गई है, ये वॉल की थिकनेस। तो आप कंट्रोल बटन दबा के रखेंगे और इस पर क्लिक करेंगे ताकि ये वॉल थिकनेस हट जाए, सिर्फ इनर वॉल ही रह जाए, लाइक this, like this. इसके साथ साथ आपकी एक आउटर वॉल की थिकनेस यहां पर भी होगी, लाइक this. Okay, तो ये आपकी सारी की सारी इनर वॉल सिलेक्ट हो गई है। अब आपको टूल पर जाना है, टूल्स पर जाएंगे तो यहाँ पर एक फिल का ऑप्शन दिख रहा होगा। जैसे आप फिल पर क्लिक करेंगे तो जितना भी फेस आपने सिलेक्ट किए हैं, यानी अंदर वाली जो वॉल आपने सारी की सारी सिलेक्ट की हैं, वहां पर एक नया कंपोनेंट डिजाइन हो जाएगा। आप अप्लाई पर क्लिक करेंगे, then generate पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप जनरेट पर क्लिक करोगे ये कंपोनेंट को बनाना शुरू कर देगा जो आपने फिल किया है अंदर, लाइक this. जैसे कि आप देख पा रहे होंगे अब हमारा अंदर की साइड फ्लूइड फिल हो गया है। अब आप राइट क्लिक करेंगे और जो फेसेस आपने हाइड किए थे उनको शो कर देंगे। यहाँ पर क्लिक करके शो ऑल फेसेस, जैसे आप इस पर सिलेक्ट करेंगे अब आपके पास दो कंपोनेंट आ गए हैं। एक तो है आपका एग्जॉस्ट पाइप जो कि ये पूरा का पूरा है, और सेकंड वाला जो ये वाला है ये है अंदर का फ्लूइड। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे ये आपका पाइप है, ये वाला आपका पाइप है और ये अंदर वाला आपका फ्लूइड है। ओके, इसके बाद आप इसको क्लोज कर देंगे। क्लोज करने के बाद आप मैश में जाएंगे। मैश में जाने के बाद इसको एडिट करेंगे। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे हमारा जो एग्जॉस्ट है वो हमारा मैशिंग मॉड्यूल में खुल चुका है। यहाँ पर आपके पास दो ऑब्जेक्ट हैं, एक तो है आपका अंदर वाला फ्लूइड जो कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ग्रीन कलर से, और एक आपका है बाहर वाला पाइप। तो ये जो बाहर वाला पाइप है इसकी हमें अब जरूरत नहीं पड़ने वाली, क्योंकि हमने पाइप के अंदर fluid domain जनरेट कर लिया है। क्यों, जो हमारा फ्लूइड है उसकी जो आउटर वॉल होगी वो हमारा इंटरेक्ट करेगी सॉलिड के साथ। इसके बाद जो हमारा एग्जॉस्ट पाइप है उसको हम सुप्रेस कर देंगे। सुप्रेस करने का मतलब ये होता है एक तरीके से वो कंपोनेंट हमारा डिलीट हो गया है। अब जो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे ये आपका fluid domain. इसके बाद आप राइट क्लिक लेंगे जनरेट मैश पर।
मैश को जनरेट कर लेंगे। आपकी मैश जनरेट हो गई है। याद रखिएगा मैंने इसको जनरली नॉर्मल राइट क्लिक कर कर मैश पर जनरेट मैश पर क्लिक किया है, वो इसलिए क्योंकि मैं चाहता हूँ कि ये सॉल्यूशन जल्दी डन हो जाए। लेकिन जब आप अपने प्रोजेक्ट पर काम करेंगे तो आपको मैशिंग को इम्प्रूव करना है। जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे होंगे ये जो मैशिंग आपकी बन रही है ये क्वाड नहीं है, ये ट्रायंगुलर शेप में है, बट आपको इसको क्वाड बनाने की कोशिश करनी है, इस मैशिंग को इम्प्रूव करना है, साइज को थोड़ा छोटा करना है। इसके बाद आप इसको यहाँ से क्लोज कर देंगे। क्लोज करने के बाद आप राइट क्लिक करेंगे, अपडेट अपस्ट्रीम कंपोनेंट पर क्लिक करेंगे ताकि ये जो मैश पर यहाँ पर जो आपका येलो कलर का साइन आ रहा है यहाँ पर आपका ग्रीन टिक आ जाए। ओके, देन सेटअप पर क्लिक करेंगे, एडिट करेंगे। ये हमारे CFX सॉफ्टवेयर का एडिटर विंडो है। यहाँ पर आपकी सारी की सारी boundary condition लगाई जाएंगी। तो यहाँ पर आपको इनपुट डिफाइन करना है, आउटपुट डिफाइन करना है। वॉल डिफाइन करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि वॉल वो ऑटोमेटिकली ले लेता है। आप चाहो तो वॉल भी डिफाइन कर सकते हो। राइट क्लिक करेंगे हम यहाँ पर इंसर्ट पर, बाउंड्री पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर लिखेंगे इनलेट, इनलेट वन, एंटर करेंगे। इनलेट वन इसलिए लिखा ताकि आप फर्स्ट Exhaust के इस वाले सरफेस पर क्लिक करें, लाइक here, तो ये आपका इनलेट वन हो जाएगा। यहाँ पर आप जाकर बाउंड्रीज में जाकर यहाँ डिसाइड कर सकते हैं कि आप क्या चीज़ ले रहे हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैं ले रहा हूँ स्टैटिक प्रेशर। अब देखिएगा यहाँ पर जो है सिर्फ स्टैटिक प्रेशर का ऑप्शन आ रहा है। इस, आप इसको क्लोज कीजिएगा। क्लोज करने के बाद डिफ़ॉल्ट डोमेन पर डबल क्लिक कीजिएगा। डबल क्लिक करने के बाद आप फ्लूइड मॉडल्स में जाएंगे। फ्लूइड मॉडल्स में जब आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा। यहाँ पर आइसोथर्मल लिखा हुआ है, आप इसको कर देंगे थर्मल एनर्जी, देन अप्लाई पे क्लिक करेंगे, क्लोज पर क्लिक करेंगे। अगेन वापस से आप राइट क्लिक करके इंसर्ट में जाएंगे, बाउंड्रीज में जाएंगे, यहाँ पर लिखेंगे इनलेट वन, एंटर करेंगे और ये जो आपका पहला वाला सरफेस है यहाँ क्लिक कीजिएगा पहले, और ये जो पहला वाला इनलेट है यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप बाउंड्रीज में जाइएगा। बाउंड्रीज में जब आप जाएंगे तो यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन आ जाएंगे। पहले सिर्फ एक ही ऑप्शन आ रहा था, अब यहाँ पर दो ऑप्शन आ जाएंगे। जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे होंगे, यहाँ पर आप प्रेशर डाल सकते हो, स्टैटिक प्रेशर फॉर एग्जाम्पल, और नीचे वाले पर आप स्टैटिक टेम्परेचर डाल सकते हो। तो यहाँ पर मैं सपोज एक स्टैटिक प्रेशर डाल रहा हूँ टू बार का, ये यहाँ पर टू बार, और यहाँ पर टेम्परेचर लगा रहा हूँ मैं 800 डिग्री सी, कैल्विन में सेट कर देंगे 800 डिग्री सी, यानी इनलेट हमने डिफाइन कर दिया। अप्लाई पे क्लिक करेंगे, ओके पर क्लिक करेंगे तो ये मेरा इनलेट डिफाइंड हो गया है। देन अगेन डिफॉल्ट डोमेन पर राइट क्लिक करेंगे, इंसर्ट बाउंड्री में जाएंगे, इनलेट टू, इनलेट टू के लिए यहाँ पर क्लिक करेंगे, सेकंड पर क्लिक करेंगे, अगेन फिर से वही boundary condition, static pressure two bar, temperature of 800 degree C centigrade. याद रखिएगा जो मैं boundary condition अप्लाई कर रहा हूँ वो अपने अकॉर्डिंग कर रहा हूँ। जब आप एनालिसिस करेंगे तो आप उसको इंटरनेट पे सर्च करने के बाद जो भी इनपुट boundary condition एक्चुअल में आती है Exhaust पर, आप वो boundary condition डालिएगा। अगेन राइट क्लिक करेंगे, बाउंड्री इनलेट थ्री, Then click, then click here, static pressure of 2 bar, here 800 degree C of temperature, apply, okay. अब इनलेट हमारा डिफाइन हो चुका है, आउटलेट हम यहाँ पर डिफाइन करेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ से हमारा exhaust गैस बाहर निकलेगी। तो यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे, इंसर्ट बाउंड्री, यहाँ पर लिखेंगे आउटलेट, आउटलेट एंटर करेंगे। एंटर करने के बाद आपको एक बार यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप बाउंड्रीज में जाएंगे। बाउंड्रीज में जाने के बाद आप यहाँ पर प्रेशर डिफाइन करेंगे, यानी आउटलेट की कंडीशन डिफाइन करेंगे। तो यहाँ पर मैं आउटलेट की कंडीशन स्टैटिक प्रेशर डिफाइन कर रहा हूँ, जो कि मेरा वन बार होगा। अप्लाई पे क्लिक करूंगा, ओके पर क्लिक करूंगा तो मेरा आउटलेट और इनलेट डिफाइन हो गया है। इसके बाद आप सॉल्वर कंट्रोल में जाकर यूनिट की सेटिंग कर सकते हैं, जिस यूनिट में आपको रिजल्ट चाहिए उस यूनिट को आप यहाँ सेट कर सकते हैं। Then solver control में जाएंगे, यहाँ पर आप इटरेशन सेट कर सकते हैं कि कितने इटरेशन के लिए आपको रिजल्ट चाहिए। ये इटरेशन मैं अभी इंक्रीज नहीं कर रहा हूँ, फॉर एग्जांपल मैं इसको अभी हंड्रेड पर ही रख रहा हूँ, हंड्रेड इटरेशन, क्योंकि अगर मैं इसको ज़्यादा इटरेशन बढ़ाऊंगा तो मेरा जो है रिजल्ट बहुत देर में सॉल्व होगा। बट याद रखिएगा, जब आप सॉल्व करेंगे तो इटरेशन आपको बढ़ा लेनी है। अगर आपका मॉडल ज़्यादा बड़ा है तो इटरेशन को बढ़ा लेना है, क्योंकि कन्वर्ज जो होता है वो इटरेशन के रेस्पेक्ट में होता है। इटरेशन अगर आप कम कर देंगे तो आपका कन हो सकता है उतने इटरेशन में वो कन्वर्ज ना हो पा रहा हो। डिफ़ॉल्ट डोमेन पर एक बार फिर से क्लिक करेंगे ताकि हम यहाँ पर अपना फ्लूइड डिफाइन कर सके। तो यहाँ पर जो मेरा फ्लूइड है वो एयर है, तो यहाँ पर हम इसको एयर आइडियल गैस सिलेक्ट कर देते हैं। आप यहाँ पर exhaust गैस की प्रॉपर्टी डालकर उसको सिलेक्ट कर सकते हो। Then apply पे क्लिक करेंगे, ओके पर क्लिक करेंगे। boundary condition हमारी डिफाइंड हो चुकी है, यहाँ से हम इसको क्लोज कर देंगे। क्लोज करने के बाद आप यहाँ सॉल्यूशन पर क्लिक करेंगे, आपके सामने कुछ इस तरीके की विंडो पॉपअप हो जाएगी। आपको डबल प्रिसीजन पर क्लिक करना है। ये यहाँ पर सीरियल लिखा हुआ दिख रहा है, आपको यहाँ पर क्लिक करना है इंटेल लोकल पैरेलल वाले पर। अगर आपका इंटेल प्रोसेसर है तो यहाँ पर इंटेल लिखा हुआ आएगा, अगर आप, आपका एएमडी प्रोसेसर है तो एएमडी लिखा आएगा। पैरेलल पर आप तभी क्लिक कीजिएगा जब आपका processor dual core, quad core या फिर ऑक्टा कोर प्रोसेसर हो, यानी आपके पास नंबर ऑफ कोर्स ज़्यादा हो। उससे क्या होगा, आपका जो प्रोसेसिंग टाइम है वो कम हो जाएगा। जैसे आप पैरेलल पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको नंबर ऑफ कोर्स का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर मैंने टू सेट किया हुआ है, मैं इसको बढ़ा देता हूँ। बढ़ाकर मैंने इसको फोर कर दिया है, क्योंकि जो मेरा प्रोसेसर है वो क्वाड कोर प्रोसेसर है, यानी इसके अंदर चार कोर हैं। तो अगर मैं चार पार्टीशन में इसको सॉल्व करूँगा तो वो हमारे चारों के चारों प्रोसेसर एक साथ चीज़ों को सॉल्व करेंगे और हमारा सिमुलेशन में टाइम सेव हो जाएगा। जैसे ही आप ये सेटिंग कर लेते हैं तो आपको रन पर स्टार्ट रन पर क्लिक करना है ताकि आपकी सिमुलेशन स्टार्ट हो जाए। तो जैसे ही आप देख पा रहे हो इस तरीके का कुछ इंटरफेस आपकी स्क्रीन पर आ जाता है, यानी कि ये यहाँ पर आपकी इटरेशन सॉल्व हो रही है और ये यहाँ पर आपके कन्वर्जेंस के कर्व ड्रॉ हो रहे हैं। सॉल्यूशन डन होने के बाद आपकी स्क्रीन पे कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा, आप ओके पर क्लिक कीजिएगा। इसके बाद आप क्लोज कर दीजिएगा। क्लोज करने के बाद आप रिजल्ट में जाएंगे। रिजल्ट में जाने के बाद आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे ये आपके कुछ वायर फ्रेम डायग्राम इस तरीके से आ जाता है। इसको पूरा शो करने के लिए आप कॉन्टूर पर क्लिक करेंगे। जैसे आप कॉन्टूर पर क्लिक करेंगे तो आप इसको कोई भी नाम दे सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पर रिजल्ट लिखना हूँ, रिजल्ट लिखा मैंने, एंटर करेंगे। रिजल्ट लिखने के बाद यहाँ पर कुछ ऑप्शन आ जाते हैं। यहाँ पर आपके दो और ऑप्शन आ जाते हैं, एक आता है हमारा ऑल CFX डोमेन और एक होता है हमारा ऑल डोमेन। CFX डोमेन वो होता है जो कि आपका fluid flow हो रहा है। अगर आपने सॉलिड को कंसीडर नहीं किया, जैसे कि हमने इस वाले एनालिसिस में सॉलिड को कंसीडर नहीं किया, वो हमने पहले ही सुप्रेस कर दिया था, तो आप CFX डोमेन पर क्लिक करेंगे। अदरवाइज अगर आपने इसमें सॉलिड भी कंसीडर किया होता तो आप यहाँ पर ऑल डोमेन पर क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर हम CFX डोमेन ही रहने देते हैं। इसके बाद इसके नीचे जो आप यहाँ पर दे पा, देख पा रहे होंगे वेरिएबल में, यहाँ पर प्रेशर सेट हो रखा है। जिस चीज़ के रिजल्ट आपको चाहिए यहाँ पर आप वो सेट कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल अगर आपको प्रेशर की वैल्यू चाहिए तो वो सेट कर सकते हो, टेम्परेचर की वैल्यू चाहिए तो वो भी सेट कर सकते हो। तो यहाँ जितनी भी लिस्ट में चीज़ें लिखी हुई लिखी हुई दिख रही हैं, आप इनमें से कोई सी भी चीज़ कैलकुलेट कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर मैं टेम्परेचर कैलकुलेट करना चाहता हूँ, तो उसके बाद मैं यहाँ पर अप्लाई पर क्लिक करूँगा। जैसे ही अप्लाई पर क्लिक करूँगा तो यह मुझे यहाँ पर टेम्परेचर के रिजल्ट दिखा देगा। इसके बाद आप चाहो तो प्रेशर के रीडिंग भी देख सकते हो। प्रेशर की रीडिंग कुछ इस तरीके से दिख जाएगी, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, यानी कि प्रेशर हमारा यहाँ पर इनलेट पर हमारा प्रेशर ज़्यादा होगा, उसके बाद फिर वो कम होना स्टार्ट हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि जो हमारे वैल्यूज़ हैं वो हमारे रन होते हुए दिखें, यानी कि किस तरीके से हमारा जो प्रेशर है या टेम्परेचर है वो बढ़ रहा है या घट रहा है, तो उसके लिए आपको स्ट्रीम लाइन पर यहाँ पर क्लिक करना होगा। जैसे आप स्ट्रीम लाइन पर क्लिक करोगे तो रिजल्ट में आप यहाँ पर लिख सकते हो, जैसे कि स्ट्रीम लाइन वन ही लिखा रहने देता हूँ। ओके पर क्लिक करूंगा तो यहाँ पर डिफ़ॉल्ट डोमेन या ऑल डोमेन है तो आप CFX डोमेन कर, कर देंगे। स्टार्टिंग पॉइंट में आप सिलेक्ट करेंगे कि आपको रिजल्ट कहाँ से देखने हैं। यहाँ पर मैं क्लिक कर दे रहा हूँ डिफ़ॉल्ट डोमेन पर। डिफ़ॉल्ट डोमेन के बाद फिर मैं यहाँ पर 20 पॉइंट्स पे क्लिक करूँगा, देन अप्लाई पर क्लिक करूँगा लाइक दिस. तो आपको कुछ इस तरीके के रिजल्ट देखने को मिलेंगे। फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैं पॉइंट्स बढ़ा देता हूँ, 200 कर देता हूँ, अप्लाई लाइक दिस. तो ये कुछ इस तरीके के रिजल्ट आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। अगर आप इसका एनिमेशन देखना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर video पर क्लिक करना होगा, लाइक here एनिमेशन। इसको स्पीड को थोड़ा स्लो कर देते हैं। आप इसे रन करोगे तो कुछ इस तरीके के रिजल्ट आपको यहाँ मिलेंगे देखने को, लाइक दिस. जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। तो जब यहाँ से आपकी एग्जॉस्ट गैस जाएगी तो यहाँ से यहाँ तक तो वो इजीली जा रही है। इसके बाद यहाँ पर आपका एडी फॉर्मेशन होना स्टार्ट हो गया है, यानी कि जो आपका एग्जॉस्ट गैस है वो यहाँ पर रोटेट कर रही है, उसके बाद फिर यहाँ से बाहर निकल रही है। तो ये था आपका किस तरीके से एग्जॉस्ट पाइप में इनलेट आउटलेट कंडीशन को डिफाइन करते हैं। अगर आपका मल्टी सिलेंडर एग्जॉस्ट है तो उसमें किस तरीके से अलग अलग बाउंड्री कंडीशन अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा आप इसमें ये भी देख सकते हैं कि एडी फॉर्मेशन कहाँ पर हो रहा है और किस तरीके से हो रहा है, ताकि आप एग्जॉस्ट के अंदर के डिज़ाइन को मॉडिफाई कर सकें, ताकि जो आपका एडी फॉर्मेशन है एग्जॉस्ट गैस का वो कम से कम हो जाए।
Thank you for watching. Please subscribe the channel for more related videos.